नमस्कार friends, peacefull home and environment channel में आप सबकी स्वागत है और मैं मिसेस धारा। फ्रेंड्स, टमाटर के पौधे से फूल क्यों झड़ते हैं या टमाटर के पौधे में फूल बन तो रहे हैं लेकिन फूल फल में कन्वर्ट नहीं हो पा रहे हैं। अगर आपके टमाटर के पौधे में भी यही समस्या है तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप टमाटर के फूल झड़ना रोकेंगे और ऐसा क्या करेंगे कि एक भी फूल ना झड़े और हर फूल टमाटर में कन्वर्ट हो सके। तो चलिए हम लोग इस वीडियो से आज टमाटर के पौधे की प्रॉब्लम और उसकी सॉल्यूशन के बारे में जानेंगे। लेकिन उसके पहले हम बोलेंगे, अगर आप चैनल में नए फ्रेंड हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरी हर इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो रिक्वेस्ट है लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं मैं छोटी-छोटी टॉफ़ी की डिब्बे में टमाटर की पौधा ग्रो की हूँ और दोनों पौधा ही फूलों से भरे हुए हैं और हर फूल अभी छोटे-छोटे टमाटर, हर फूल से छोटे-छोटे टमाटर बन रहे हैं। और यहाँ जो बड़े कंटेनर में जो मैं टमाटर पहले से ही ग्रो करके रखी हूँ वो सभी पौधे टमाटर से ऊपर से नीचे तक लदे हुए हैं। मैं आपको थोड़ी सी दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। तो मैं ऐसा कैसे कर पाई हूँ ये मैं आपको बताऊंगी। और टमाटर के पौधे से एक भी फूल ना झड़े उसका सॉल्यूशन भी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो टमाटर के फूल झड़ने की कई सारे रीजंस होते हैं। उनमें से एक रीज़न ये है कि nutrition की कमी होना। टमाटर के पौधे में अगर nutrition की कमी हो, अगर उसको सही मात्रा में खाना नहीं मिल रही है तो फ्लावर ड्रॉप हो सकते हैं। इसलिए टमाटर का पौधा आप जब लगा रहे हैं तो अच्छी क्वांटिटी में कंपोस्ट मिला के पॉटिंग मिक्स बनाएं और 25 से एक महीना बाद से पौधा जब 25 दिन का हो जाए या एक महीना का हो जाए तब से हर हफ्ते आप लिक्विड खाद गमले में डालते रहें। लिक्विड खाद आपके पास जो है वही डाल सकते हैं। अगर कुछ नहीं है तो सरसों की खली की तरल खाद आप हर हफ्ते बना के आप अगर देंगे तो nutrition की कमी पौधे को नहीं होगी। दूसरा कारण जो है वो है अंडर watering. अगर ऐसा है कि आप एक दिन पौधे में पानी डाला, दूसरे दिन नहीं डाला, या पौधे की जो कंटेनर है, गमला है या ज़मीन में भी अगर है, पौधे की मिट्टी अगर पूरी तरह से सूख जाएगी तो फ्लावर ड्रॉप हो सकते हैं। इसलिए टमाटर के पौधे में नियमित रूप से पानी डालते रहे, खासकर जब फूल आने लगे तब ज़रूर ध्यान रखें कि पौधे की जो मिट्टी है वो मिट्टी बिल्कुल भी सूख ना जाए। हमेशा टमाटर की जो पौधे की जो मिट्टी है, जिस मिट्टी में आप लगाए हैं, उस कंटेनर की मिट्टी को हमेशा थोड़ा सा मॉइस्ट रखने की कोशिश करें। अगर ऐसा करेंगे तब भी आपका टमाटर का फूल झड़ना बंद हो सकते हैं। तीसरी जो कारण है वो है इनसफिशिएंट sunlight. टमाटर के पौधे को काफ़ी अच्छी मात्रा में धूप की ज़रूरत होती है, इसलिए टमाटर की पौधा ऐसी जगह पर रखिए जहां मिनिमम पाँच से छः घंटे की धूप मिल सके। मिनिमम पाँच से छः घंटे की धूप अगर ना मिले तो बहुत अच्छी मात्रा में फूल या फल नहीं बन पाएंगे टमाटर के पौधे में। और अगर फूल बन भी रहे, फूल अगर आ भी रहे हैं तो इनसफिशिएंट sunlight की वजह से फूल झड़ सकते हैं। इसलिए इस बात की ध्यान रखें और टमाटर के पौधे को ऐसी जगह पर रखें जहां पर उसको बहुत अच्छी मात्रा में धूप मिल सके। चौथी जो पॉइंट है फूल झड़ने के लिए, जो कारण है, चौथी जो कारण है वो है पॉलिनेशन ठीक ठाक नहीं होना। पॉलिनेशन अगर ठीक तरह से नहीं होगी तब भी फूल झड़ सकते हैं। फूल से फल बनने के लिए जो बहुत ज़रूरी काम है, जो काम बहुत ज़रूरी होती है वो है पॉलिनेशन होना। पॉलिनेशन अगर ना हो तो भी फूल झड़ सकते हैं। इसलिए आपके टमाटर के पौधे की फूल अगर बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं तो आप हैंड पॉलिनेशन कर सकते हैं। उसके बाद की जो रीज़न है फूल झड़ने की वो है कीटनाशक। टमाटर के पौधे में कई तरह के Pest attack होते हैं। Pest attack भी होते हैं और फंगस अटैक भी काफ़ी देखा जाता है। इसलिए टमाटर के पौधे में समय-समय पर कीटनाशक और फंगिसाइड ज़रूर स्प्रे करते रहें। हर 10 दिन या 12 दिन की इंटरवल में कीटनाशक और फंगिसाइड अगर आप स्प्रे करेंगे तब भी आपके टमाटर के पौधे की फूल झड़ने की जो समस्या है, इस समस्या से आप निजात पा सकते हैं। और उसके बाद जो एक और इम्पोर्टेंट कारण है वो है कैल्शियम की कमी होना। टमाटर के पौधे को कैल्शियम की काफ़ी मात्रा में ज़रूरत होती है, इसलिए कैल्शियम की कमी अगर देखा जाए और ऐसे भी कोई भी पौधा हो, उस पौधे में अगर कैल्शियम की डेफिशिएंसी होगी तो फूल फल कैल्शियम की कमी की वजह से बन नहीं पाते हैं। इसीलिए अगर आपके टमाटर के पौधे की फूल झड़ रहे हैं तो आप कैल्शियम प्रोवाइड करने की व्यवस्था करें। कैल्शियम प्रोवाइड करने के लिए आप बोन मिल भी यूज़ कर सकते हैं और अगर बोन मिल नहीं है तो 10 इंच के गमले में आप टीस्पून में एक चम्मच चूना या लाइम आप अगर डालेंगे तो भी आपकी ये समस्या दूर हो सकती है। कैल्शियम एक ऐसी तत्व हैं जो पौधे के लिए बहुत ज़रूरत होती है। कैल्शियम की कमी अगर पौधे में हो तो फूल फल बनना मुश्किल होता है और अगर फूल बनते भी हैं तो झड़ जाते हैं। तो इसीलिए आप आपके टमाटर के पौधे में अगर नियमित रूप से कैल्शियम प्रोवाइड करेंगे तो आपके पौधे में ये समस्या नहीं देखी जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको जो प्रॉब्लम की बात मैं बोली हूँ और सॉल्यूशन की बात बोली हूँ, ये आप फॉलो करके देखिए, आप भी बहुत अच्छे से टमाटर का पौधा कर पाएंगे और आपका टमाटर का पौधा मेरे ही पौधे के तरह ऊपर से नीचे तक फूलों से और फलों से भर जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज इतना ही। नमस्कार।